जैसे कि आज हम आपको बताने वाले हैं बच्चों के लिए एंटीबायोटिक सिरप कौन कौन सा होता है या बच्चों को क्या दिक्कत, क्या परेशानी रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा एंटीबायोटिक सिरप दिया जाता है। और जैसे कि एंटीबायोटिक सिरप कहाँ किस प्रकार की समस्या में बच्चों को दिया जाता है, बच्चों को क्या दिक्कत, क्या परेशानी रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा एंटीबायोटिक सिरप दिया जाता है। एंटीबायोटिक सिरप का यूज कहाँ किस प्रकार किस बीमारी की समस्या में किया जाता है, इस सिरप का डोज क्या होता है, बच्चों में इस सिरप को कितना डोज करके देना होता है, इसके बारे में आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे कि वो कौन-कौन सा सिरप जो बच्चों में सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है या फिर डॉक्टर के द्वारा एंटीबायोटिक सिरप दिया जाता है। चलिए जान लेते हैं। इसमें हमारा पहला एंटीबायोटिक सिरप है ओफ्लॉक्सासिन। जान लेते हैं ओफ्लॉक्सासिन सस्पेंशन सिरप का उपयोग कहाँ किस प्रकार की समस्या में दिया जाता है, बच्चों को क्या दिक्कत क्या परेशानी रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा ओफ्लॉक्सासिन सस्पेंशन सिरप दिया जाता है। चलिए अब हम इसके यूज जान लेते हैं, कहाँ कहाँ पर इस सिरप का उपयोग करने के लिए बच्चों में दिया जाता है। जैसे कि स्किन इन्फेक्शन, अगर बच्चों के त्वचा पर किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा ओफ्लॉक्सासिन सिरप दिया जाता है। या फिर बच्चों के लंग्स में, यानी लंग्स से संबंधित अगर किसी भी प्रकार की समस्या रहती है तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप बच्चों में दिया दिया जाता है। प्रोस्टेट की समस्या में ये सिरप बच्चों में दिया जाता है। और जैसे कि यूटीआई समस्या में अगर छोटे बच्चों में अगर उनके मूत्र मार्ग में किसी प्रकार का संक्रमण हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा ओफ्लॉक्सासिन सस्पेंशन सिरप दिया जाता है। और जैसे कि ब्लेडर में किसी प्रकार की समस्या हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप दिया जाता है छोटे बच्चों में। और जैसे कि बच्चों में अगर किडनी में उनके किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है या किडनी किडनी से रिलेटेड कोई भी समस्या रहती है छोटे बच्चों में तब डॉक्टर के द्वारा ओफ्लॉक्सासिन सस्पेंशन दिया जाता है। पीआईडी की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये सिरप छोटे बच्चों में दिया जाता है। और जैसे कि अगर बच्चों में टाइफाइड बुखार रहता है या फिर टाइफाइड बुखार की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ओफ्लॉक्सासिन सस्पेंशन सिरप बच्चों में दिया जाता है। और जैसे कि अगर किसी को निमोनिया रहता है, यानी बच्चों में जब निमोनिया की प्रॉब्लम रहती है तब डॉक्टर के द्वारा छोटे बच्चों में ओफ्लॉक्सासिन सस्पेंशन सिरप दिया जाता है। चलिए अब हम आपको इस सिरप के डोज के बारे में बताते हैं। जैसे कि जो इस सिरप का डोज होता है पंद्रह से लेकर बीस एम जी पर के जी पर डे के हिसाब से इस दवा का डोज निर्धारित करके बच्चों में दिया जाता है। और जैसे कि अगला हमारा है सिमिलर वर्क, यानी जो हमने आपको पहले बता चुके हैं सारे यूज सेम उसी प्रकार की ये भी दवा होती है। तो इसमें हमारा पहला है जैसे कि सिप्रोफ्लॉक्सासिन, अगर आप सस्पेंशन लेंगे सिप्रोफ्लॉक्सासिन का सस्पेंशन लेंगे या फिर लीवोफ्लॉक्सासिन का सस्पेंशन लेंगे या फिर ओफ्लॉक्सासिन के कुछ अदर सस्पेंशन लेंगे तो सबका वर्क सेम रहता है। ये सारे यूज इसके सेम होते हैं। चाहे आप ओफ्लॉक्सासिन का सस्पेंशन लीजिए, चाहे आप सिप्रोफ्लॉक्सासिन लीजिए, चाहे आप लीवोफ्लॉक्सासिन का सस्पेंशन लीजिए, चाहे आप ओफ्लोफ्लॉक्सासिन का लीजिए, तो इनमें से कोई आप एक ले सकते हैं। अगर आपके बच्चे को ये सारी दिक्कत, ये सारी परेशानियां रहती है तो डॉक्टर के द्वारा ये सारे Syrup जो हमने आपको बताए हैं, इनमें से कोई एक Syrup बच्चों के लिए दिया जाता है डॉक्टर के द्वारा। जैसे कि जो अगला हमारा सस्पेंशन Syrup है वो है छोटे बच्चों के लिए एजिथ्रोमाइसिन। एजिथ्रोमाइसिन सस्पेंशन Syrup के हम यूज जान लेते हैं, बच्चों को क्या दिक्कत क्या परेशानी रहती है तब डॉक्टर के द्वारा एजिथ्रोमाइसिन सस्पेंशन Syrup दिया जाता है। बच्चों में क्या दिक्कत क्या परेशानी रहती है, चलिए जान लेते हैं। जैसे कि ब्रोंकाइटिस की समस्या में अगर बच्चों में ब्रोंकाइटिस की समस्या रहती है तब डॉक्टर के द्वारा ये Syrup दिया जाता है छोटे बच्चों में। और जैसे कि अगर उनके लंग्स में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है या लंग्स से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम रहती है छोटे बच्चों में, तब डॉक्टर के द्वारा एजिथ्रोमाइसिन Syrup दिया जाता है। या फिर टॉन्सिलाइटिस की समस्या में ये Syrup दिया जाता है। और जैसे कि अगर बच्चों में हम कह सकते हैं निमोनिया की समस्या आ जाती है तब डॉक्टर के द्वारा ये Syrup छोटे बच्चों में दिया जाता है। या फिर बच्चों के स्किन पर यानी बच्चों के त्वचा पर किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा ये Syrup दिया जाता है। और जैसे कि ये Syrup टाइफाइड फीवर की समस्या में दिया जाता है, जैसे कि अगर छोटे बच्चों में टाइफाइड बुखार की समस्या रहती है तब डॉक्टर के द्वारा ये Syrup टाइफाइड की समस्या में छोटे बच्चों के लिए ये Syrup दिया जाता है। और जैसे कि अगर बच्चों के यूटीआई यानी अगर उनके मूत्र मार्ग में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा ये Syrup दिया जाता है। और जैसे कि अगर बच्चे को फोड़ा फुंसी की शिकायत रहती है तब भी डॉक्टर के द्वारा एजिथ्रोमाइसिन सस्पेंशन Syrup दिया जाता है। और भी दिक्कत और भी परेशानियों में डॉक्टर के द्वारा ये Syrup दिया जाता है छोटे बच्चों में। अब हम चलिए आपको इस Syrup के डोज के बारे में बताते हैं, ये Syrup कैसे बच्चों को पिलाना होता है। जैसे कि जो इस Syrup का डोज होता है 10 से लेकर 30 M G per K G per day body weight के हिसाब से इस दवा का डोज निर्धारित करके डॉक्टर के द्वारा छोटे बच्चों में पीने के लिए बताया जाता है। जैसे कि अगला हमारा जो Syrup है, जैसे कि क्लैरिथ्रोमाइसिन Syrup हुआ या फिर एरिथ्रोमाइसिन Syrup हुआ, तो इन सारे Syrup का सेम वर्क होता है। ये भी एक एंटीबायोटिक सस्पेंशन Syrup होता है, ये भी Syrup सेम कंडीशन में दिया जाता है। आप इन सारे Syrup में से कोई एक Syrup ले सकते हैं, या फिर आप जैसे कि आप एजिथ्रोमाइसिन का Syrup दे सकते हैं बच्चों को, या फिर क्लैरिथ्रोमाइसिन का Syrup दे सकते हैं, या फिर एरिथ्रोमाइसिन का Syrup दे सकते हैं। इन तीनों Syrup में से कोई एक Syrup का उपयोग कर सकते हैं। इन तीनों Syrup यानी सस्पेंशन का काम यानी इसका वर्क सेम होता है। जैसे कि अगला जो हमारा एंटीबायोटिक Syrup है उसमें हमारा Syrup है मोक्सीकाइंड सीबी सस्पेंशन Syrup. जान लेते हैं मोक्सीकाइंड सीबी सस्पेंशन Syrup कब दिया जाता है, बच्चों में क्या दिक्कत क्या परेशानी रहती है तब डॉक्टर के द्वारा मोक्सीकाइंड सीबी Syrup दिया जाता है। चलिए अब हम आपको इस Syrup के यूज के बारे में बताते हैं, बच्चों को क्या दिक्कत क्या परेशानी रहती है या फिर कहाँ किस प्रकार की समस्या में दे सकते हैं। जैसे कि टॉन्सिलाइटिस की समस्या में, जब बच्चों में टॉन्सिलाइटिस की समस्या हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा ये Syrup दिया जाता है छोटे बच्चों में। और जैसे कि ब्रोंकाइटिस की समस्या में, जब बच्चों में ब्रोंकाइटिस की समस्या हो जाता है तब ये Syrup दिया जाता है। और जैसे कि निमोनिया की कंडीशन में, जैसे अगर बच्चों में जब निमोनिया की समस्या रहती है या या फिर निमोनिया की प्रॉब्लम रहती है तब छोटे बच्चों में ये Syrup दिया जाता है। या फिर कि कान में किसी पर, छोटे बच्चों के कान में अगर किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा मोक्सीकाइंड सी भी दिया जाता है। या फिर छोटे बच्चों के नाक में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा मोक्सीकाइंड सी भी दिया जाता है। या फिर बच्चों के यूरिन में, यानी अगर उनके पेशाब में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है या फिर यूटीआई हम कह सकते हैं, मूत्र मार्ग में, यानी छोटे बच्चों के अगर मूत्र मार्ग में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा मोक्सीकाइंड सस्पेंशन Syrup दिया जाता है। चलिए अब हम आपको मोक्सीकाइंड Syrup के हम डोज के बारे में बताते हैं। बच्चों को इस दवा का डोज कैसे दिया जाता है, जैसे कि 40 से लेकर 45 M G पर K G per day every 12 घंटे के अंतराल पर यह Syrup दिया जाता है। और जैसे कि इसमें हमारा अगला Syrup है सिफेक्सिम सस्पेंशन Syrup. जान लेते हैं सिफेक्सिम सस्पेंशन Syrup कहाँ किस प्रकार की समस्या में दिया जाता है, बच्चों को क्या दिक्कत क्या परेशानी रहती है तब डॉक्टर के द्वारा सिफेक्सिम सस्पेंशन Syrup दिया जाता है। या फिर बच्चों में क्या कौन कौन सी दिक्कत कौन कौन सी परेशानी होने पर डॉक्टर के द्वारा यह Syrup दिया जाता है। जैसे कि अगर छोटे बच्चों में ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम रहती है, यानी ब्रोंकाइटिस से जुड़ी कोई समस्या रहती है तब डॉक्टर के द्वारा यह Syrup छोटे बच्चों में दिया जाता है। या फिर छोटे बच्चों के कान में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा सिफेक्सिम सस्पेंशन Syrup दिया जाता है। या फिर छोटे बच्चों के नाक में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा ये Syrup दिया जाता है। या फिर हम कह सकते हैं ये Syrup टाइफाइड फीवर की समस्या में, जब बच्चों को टाइफाइड बुखार रहता है यानी टाइफाइड फीवर रहता है तब डॉक्टर के द्वारा टाइफाइड फीवर की समस्या में ये Syrup दिया जाता है छोटे बच्चों के लिए। और जैसे कि सेक्सुअल ट्रांस डिजीज़ की समस्या में डॉक्टर के द्वारा यह Syrup दिया जाता है। और जैसे कि इस Syrup का उपयोग अगर छोटे बच्चों के मूत्र मार्ग में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है या फिर उनके पेशाब नाल में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा ये Syrup छोटे बच्चों में दिया जाता है। और भी इस Syrup के बहुत सारी यूज होते हैं, बहुत सारी दिक्कत बहुत सारी परेशानियों में दिया जाता है छोटे बच्चों के लिए। चलिए अब हम आपको इस Syrup के डोज के बारे में बता देते हैं। जैसे कि इस Syrup का जो डोज होता है आठ M G पर K G per day, यानी बारह घंटे के बारह घंटे के अंतराल पर इस दवा का डोज निर्धारित करके बच्चों को दिया जाता है। जैसे कि इसमें हमारा अगला एंटीबायोटिक सस्पेंशन Syrup है सीफोडॉक्सिम। सीफोडॉक्सिम ये काफ़ी अच्छा एंटीबायोटिक सिरप होता है। और जैसे कि इस सिरप का जो फेमस ब्रांड नेम है वो है मोनोसेफो। मोनोसेफो इस सिरप का काफ़ी फेमस ब्रांड नेम है। ये सिरप छोटे बच्चों में उपयोग किया जाता है। चलिए जान लेते हैं सीफोडॉक्सिम सस्पेंशन सिरप का उपयोग कहाँ, किस प्रकार, किस बीमारी, किस समस्या में दिया जाता है, छोटे बच्चों में क्या दिक्कत, क्या परेशानी रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा मोनोसेफो सस्पेंशन सिरप दिया जाता है। और जैसे कि जो इसमें साल्ट पाया जाता है सीफोडॉक्सिम इस दवा का साल्ट होता है। इसका उपयोग जान लेते हैं। जैसे कि थायराइड यानी छोटे बच्चों के अगर गले में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा गले के इन्फेक्शन में ये सस्पेंशन सिरप दिया जाता है। या फिर छोटे बच्चों के अगर हम कह सकते हैं कान में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब ये सस्पेंशन सिरप दिया जाता है। और जैसे कि छोटे बच्चों के अगर नाक में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप दिया जाता है। ये सिरप टाइफाइड फीवर की समस्या में उपयोग किया जाता है। जैसे कि अगर छोटे बच्चों में जब टाइफाइड बुखार हो जाता है तब टाइफाइड बुखार की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये सिरप दिया जाता है, जिससे टाइफाइड बुखार ठीक हो जाता है। और जैसे कि छोटे बच्चों के लंग्स से संबंधित समस्याओं में ये सिरप दिया जाता है। जैसे कि निमोनिया की समस्या, जब बच्चों को निमोनिया बुखार हो जाता है या निमोनिया हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप दिया जाता है। और जैसे कि गैस्ट्रिक इंटेस्टाइनल में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप छोटे बच्चों में दिया जाता है। या फिर अगर छोटे बच्चों के मूत्र मार्ग में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है या पेशाब में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप दिया जाता है छोटे बच्चों में। सिफोडॉक्सिम काफ़ी अच्छा सिरप होता है। ये सिरप काफ़ी ज़्यादा डॉक्टर ये सिरप एडवाइस करते हैं छोटे बच्चों में। चलिए अब हम आपको सिफोडॉक्सिम सस्पेंशन सिरप के डोज के बारे में बताते हैं। इस सिरप का डोज क्या होता है, कैसे छोटे बच्चों में इस सिरप का डोज निर्धारित करके दिया जाता है। तो जैसे इस सिरप का जो डोज होता है फाइव एम जी पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से 12 घंटे के अंतराल पर इस सीफोडॉक्सिम सस्पेंशन सिरप का उपयोग करने के लिए छोटे बच्चों में प्रेस्क्राइब किया जाता है। जैसे कि अगला जो हमारा सस्पेंशन सिरप है वो है C O two suspension syrup. C O two इस सिरप का काफ़ी फेमस ब्रांड नेम है। ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर सी ओ टू के नाम से, सस्पेंशन सिरप के नाम से मिल जाएगा। चलिए अब हम आपको बता देते हैं सी ओ टू सस्पेंशन सिरप में क्या साल्ट पाया जाता है। जैसे कि इसमें जो साल्ट पाया जाता है सिफेक्सिम और ओफ्लॉक्सासिन ओरल सस्पेंशन होता है। ये सस्पेंशन सिरप डबल कॉम्बिनेशन का होता है। चलिए अब जान लेते हैं सिफेक्सिम और ओफ्लॉक्सासिन ओरल सस्पेंशन सिरप कहाँ, किस प्रकार, किस बीमारी, कौन कौन सी बीमारी रहती है या बच्चों को क्या दिक्कत रहती है तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप दिया जाता है। जैसे कि इसका सबसे पहले ज़्यादा जो उपयोग किया जाता है टाइफाइड फीवर की समस्या में। जब बच्चों को, छोटे बच्चों में टाइफाइड बुखार हो जाता है या फिर टाइफाइड बुखार की समस्या रहती है तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप दिया जाता है। या फिर बच्चों के कान में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा ये Syrup दिया जाता है। या बच्चों के नाक में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा ये Syrup दिया जाता है। और जैसे कि छोटे बच्चों के अगर लंग्स में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है या फिर लंग्स से संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या रहती है तब डॉक्टर के द्वारा ये Syrup दिया जाता है। जैसे कि और इस Syrup का उपयोग गैस्ट्रिक इंटेस्टाइनल यानी अगर उसके इंटेस्टाइनल में किसी प्रकार का इन्फेक्शन रहता है तब डॉक्टर के द्वारा ये Syrup दिया जाता है। और जैसे कि ये Syrup यूटीआई की समस्या में अगर बच्चों के मूत्र मार्ग में किसी प्रकार का इन्फेक्शन रहता है या फिर पेशाब से संबंधित कोई भी परेशानी, कोई भी दिक्कत रहती है तब डॉक्टर के द्वारा सी ओ टू सस्पेंशन Syrup दिया जाता है। और भी बहुत सारी दिक्कत, बहुत सारी परेशानियों में डॉक्टर के द्वारा C O two suspension syrup छोटे बच्चों में दिया जाता है। इसके अलावा अगर आपके बच्चे को कोई दिक्कत, कोई परेशानी है तो आप अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करके फिर कोई दवा दें, कोई भी इंजेक्शन, कोई भी दवा आप अपनी मर्जी से ना दें।